हारे के सहारे की जय हो। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, आपका पूरा परिवार टूट कर बिखर जाएगा। अगले 24 घंटे में यह एक गलती फिर से मत दोहराना, वरना जिंदगी भर पछताना पड़ेगा। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है। मित्रों, समस्त बातें ग्रह गोचर की छाल के आधार पर हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय श्री श्याम अवश्य ही लिख दीजिएगा। तो चलिए आपके 24 घंटे की आगे हम बात करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि सफलता की बाढ़ आप सभी के जीवन काल में आने वाली है और जो भी शत्रु आपको देखकर बहुत ही ज्यादा हंसते थे, जो भी शत्रु आपको देखकर बहुत ही ज्यादा जलते थे, और दोस्तों यश में आपकी सफलताओं को देखकर वो जलजल कर ही मर जाएंगे। जी हां दोस्तों, उनके जनकाल में इस प्रकार की स्थिति बनने वाली है कि दोस्तों वे लोग अपने आप को बिल्कुल ही सदमे में पाएंगे। जी हां दोस्तों, और जो आपके ऊपर हंसते थे दोस्तों, उनका यश में बहुत ही बुरा हाल होने वाले हैं। जी हां दोस्तों, बस हम आपको यही बात कहना चाहेंगे कि आपको अब कुछ भी नहीं करना है, उन लोगों को बिल्कुल भी उनके बारे में नहीं बोलना है, ना ही उनका शब्द अपने मुंह पर लाना है। बस दोस्तों, आपको अपने जकाल में कार्य करने हैं। जो भी सफलताएं आपको ईश्वर दे रहा है, जो भी सफलताएं भगवान श्री राम आप सभी को दे रहे हैं दोस्तों, उन्हें आपको बस लेना है और अपने जनकाल में आगे बढ़ना है। दोस्तों, यकीन मानिए, आने वाले 48 घंटों का समय आप सभी के जनकाल में खुशियों की हरियाली होने वाली है। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों अगले 48 घंटों के अंदर आप सबको अपने युन काल में कुछ महत्वपूर्ण उपायों को भी करना चाहिए, जिनसे दोस्तों आप सब का जो भी समय है वह बिल्कुल ही शक्तिशाली समय बन जाएगा और यश में जो भी आपके विपरीत ग्रह है वो भी आपको शुभ फल देंगे। दोस्तों, ऐसे में आपको कौन से महत्वपूर्ण उपायों को करना चाहिए जिनसे दोस्तों आपको अपने घर की सभी समस्याओं से मुक्ति मिले और घर में जो भी बरकत है, घर में जो भी आपके कार्य हैं, वे बिल्कुल ही संपन्न हो जाएं। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि सबसे पहला उपाय आपको अपने जनकाल में यह करना है कि दोस्तों आप सभी के जनकाल में ऐसा होता ही रहता है कि पेशा आपके नकाल में टिकता ही नहीं है। जी हां दोस्तों, आपकी राशि के बहुत सारे जातक इस बात को लेकर परेशान हैं कि दोस्तों आप पैसा कमाते हैं, ऐसा बात नहीं है कि आप पैसा नहीं कमाते हैं। दोस्तों, आपने अपने नकाल में बहुत सारा पैसा कमाए हैं, लेकिन दोस्तों आपका पैसा कमाया हुआ रुक नहीं पाता है। जी हां दोस्तों, आप इतना मेहनत करते हैं, इतना संघर्ष करते हैं और दोस्तों वह पैसा आपके पास नहीं टिकता है। कोई ना कोई विघ्न बाधाओं में वह पैसा खर्च हो ही जाता है। तो दोस्तों, इनके लिए आपको कौन से उपाय अगले 48 घंटों के अंदर करना चाहिए जिनसे कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद शीघ्र प्राप्त हो और सभी पेश आपके पास रहे। जी दोस्तों, धन आप सभी के घर में रुक जाए तो दोस्तों ऐसे आपको क्या करना है? जी हां दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि आपके आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए यह सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण उपाय है। जी हां दोस्तों, बहुत ज्यादा कर्जा हो गया है या फिर व्यापार आपका नहीं चल रहा हो तो दोस्तों आपको एक चमकीला लाल कपड़ा लेना है, उसे बव कर उस पर लाल चंदन का टुकड़ा, लाल गुलाब के फूल, रोली तथा 48 पैसे रखें। दोस्तों फिर उस कपड़े में सारे सामान को बांधकर पोटली नुमा बनाकर अपने घर में जो तिजोरी है या फिर गले हैं उनमें रख लें। दोस्तों इससे आप एस भी के जो भी कार्य अटके हैं वे सारे काम बनेंगे और जो भी पेश आपके घर में आते हैं जो किसी ना किसी विघ्न बधाई में खर्च हो ही जाते हैं, चाहे आप कितना भी चाहते कि पेशा इनको हम रखेंगे, उपशा नहीं रुकता है दोस्तों। अब आपके जीवन काल में शुभ आय को करने से धन जरूर ही रुकेंगे। साथ ही साथ दोस्तों आप सभी के घर में माता लक्ष्मी का वास होगा। दोस्तों आज व्यवसाय में सुधार करने होंगे। व्यवस्था और कार्यक्षमता बेहतर करने के लिए स्टाफ को ट्रेनिंग देने की जरूरत है। कोई यात्रा संबंधी भी प्रोग्राम बन सकता है। सरकारी सेवारत व्यक्तियों को अपने कार्यों के लिए उचित योगदान देने से उच्चाधिकारियों से सराहना होगी। पति पत्नी के बीच चल रहे मनमुटाव का जल्दी ही समाधान मिलेगा और आपसी संबंध ज्यादा मधुर भी हो जाएंगे। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। आपको अपने स्वास्थ्य और दिनचर्या के प्रति सजग रहना होगा। अगर कोई परिवर्तन संबंधी मामला अटका हुआ है तो आज हल हो सकता है। घर में कोई धार्मिक गतिविधि होने से सकारात्मक वातावरण बना रहेगा। किसी खास रिश्तेदार से आपको उपहार प्राप्त होगा। किसी बहुमूल्य वस्तु की खरीदारी भी संभव है। दोपहर बाद परिस्थितियां विपरीत हो सकती हैं, धैर्य बनाए रखें। कोई दुखद समाचार मिलने से मन में उदासी रहेगी। इस समय सबसे महत्वपूर्ण यह ध्यान रखने की जरूरत है कि जल्दबाजी में किसी भी काम को अंजाम ना दें। अगर व्यवसाय में किसी कार्य को लेकर योजना चल रही है तो तुरंत उसे क्रियान्वित करें। महिलाएं अपने व्यवसाय में विशेष रूप से सफल रहेंगी। अपने कर्मचारियों के साथ सहयोगात्मक व्यवहार रखने से उनका कार्यों के लिए समर्पण बना रहेगा। अपने महत्वपूर्ण कार्यों में जीवन साथी और परिवारजनों का सहयोग अवश्य लें। निश्चित ही आपको उचित सलाह मिलेगी। प्रेम प्रसंगों में मधुरता बढ़ेगी। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ब्लड प्रेशर और डायबिटीज से संबंधित नियमित जांच करवाएं। इलाज के लिए लापरवाही न बरते, आपकी वाणी अच्छी रहेगी। किसी भी समस्या का समाधान आसानी से निकाल लेंगे। नए संबंध स्थापित होंगे जो कि लंबे समय तक तक बने रहेंगे। विदेशी मामलों से धन लाभ और पारिवारिक मामलों में सफलता मिलेगी।
बच्चों का प्रदर्शन अच्छा रहेगा। युवाओं को भविष्य की मेहनत के सकारात्मक नतीजे मिलने शुरू हो जाएंगे। धन संबंधी मामलों में रिस्क लेने से नुकसान हो सकता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। विरोधी आपके खिलाफ षड्यंत्र बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन सफल नहीं हो पाएंगे। कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं तो कोशिशों में कमी ना आने दें, निश्चित सफलता मिलेगी। अगस्त और सितंबर थोड़ा कठिन रहेगा। इनमें अचानक धन संबंधी और पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। पैतृक संपत्ति को लेकर कोई मामला कोर्ट में चल रहा है और उसे आपसी सती से सुलझाए तो जल्दी सुलझे। आर्थिक मामलों में कोशिश करने से सफलता मिलेगी। इनकम बढ़ने के भी योग हैं। उधार या रुका हुआ पैसा मिलने की भी संभावना है। नौकरी और बिजनेस की यात्राएं करनी पड़ेंगी। यह यात्राएं फलदायी भी होंगी। विदेशी कंपनियों में नौकरी की कोशिश कर रहे लोगों का इंतजार खत्म होगा। नौकरी बदलने की प्लानिंग है तो उसमें भी सफलता मिल सकती है। सिर्फ कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में समस्याएं हो सकती हैं। शेयर मार्केट और निवेश में फायदा होने के योग हैं। वर्किंग महिलाएं तरक्की को लेकर संतुष्ट रहेंगी। पारिवारिक माहौल खुशनुमा रहेगा। परिवार में कोई भी शुभ काम पूरा हो सकता है। पति पत्नी के रिश्तों में अलगाव की स्थिति बन रही है तो उसे सुधारने में आपको ही विशेष कोशिश करनी होगी। प्रेम संबंधों के लिए लिहाज से भी थोड़ा कठिन समय रह सकता है। कोई भी फैसला लेने में जल्दबाजी ना करें। पूरे साल इंडाइजेशन और एसिडिटी जैसी समस्या हो सकती है। मौसमी बीमारियों से भी बचकर रहे। जीवन साथी की सेहत को लेकर घर की देखभाल में एक्स्ट्रा समय देना पड़ सकता है। आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन बीच बीच में उलझने भी आ सकती है। डिसिप्लिन से रहेंगे तो आपके कामों को किस्मत का साथ भी मिल सकता है। पारिवारिक संपत्ति को मामला कोर्ट में चल रहा है तो उसे आपसी सहमति से सुलझाने की कोशिश करें, सफलता मिल सकती है। रुके हुए काम आसानी से बनने लगेंगे। आत्मविश्वास बढ़ेगा, आपके कांटेक्ट बढ़ेंगे। महत्वपूर्ण लोगों के साथ बराबरी के संबंध बनेंगे। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जो लोग सामाजिक या राजनैतिक क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए भी समय अच्छा है। परिवार में किसी पुराने मसले को लेकर तनाव हो सकता है। आसान रास्तों से जल्दी सफलता पाने के चक्कर में किसी भी गैर कानूनी काम में दिलचस्पी ना ले। पैतृक संपत्ति से जुड़े विवादों को सुलझाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन उसके नतीजे अनुकूल ही रहेंगे। कामकाज को लेकर यात्राएं होंगी, इनमें व्यस्तता तो रहेगी लेकिन फायदा कम होगा। बिजनेस में काम ज्यादा रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों को ट्रांसफर अनचाही जगह हो सकता है। जो लोग बिजनेस में हैं उन्हें अपने काम पर ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा।
नौकरी की तलाश या बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो सफलता मिलेगी। मौजूदा नौकरी में भी आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। जमीन जायदाद, वाहन खरीदने का योग है। बिजनेस या प्रॉपर्टी संबंधी कोई मामला कोर्ट में चल रहा है तो उसका फैसला भी आपके फेवर में होगा। परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा। परिवार में शादी होने या बच्चे के जन्म की खबर मिल सकती है। निजी यात्राएं तो होंगी। परिवार वालों के साथ धार्मिक जगहों पर जाने का मौका मिलेगा। प्रेम संबंधों में चल रही गलत फहमियां दूर होंगी। सेहत के नजरिए से यह साल सामान्य रहेगा। ब्लड प्रेशर, डायबिटीज की समस्या है तो लापरवाही ना करें। नियमित जांच करवाते रहे और इलाज ले। महिलाएं खास तौर से अपनी सेहत के लिए सावधान रहे। किसी तरह का इफ होने की भी आशंका है। भाई बहनों के साथ मनमुटाव चल रहा है तो संबंधों में मिठास आ जाएगी। विदेश जाने की कोशिश कर रहे लोगों की रुकावटें दूर हो सकती हैं। धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं। कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं तो किसी खास इंसान के जरिए सफलता मिलने की संभावना है। सफलता पाने के लिए पूरे साल ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। आपके प्रतिद्वंद्वी हारेंगे, लेकिन आपकी समस्याएं बढ़ा भी देंगे। जमीन जायदाद से जुड़े मामलों में मेहनत के साथ सफलता मिलेगी। कागजी कामों में खासतौर से सावधानी रखें। दोस्तों, आज नौकरी पेशा व्यक्ति अपने काम को बखूबी अंजाम दे पाएंगे। अधिक व्यस्तता की वजह से स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकता है। काम के साथ साथ अपनी देखभाल करना भी आवश्यक है। किसी निकट संबंधी की तरफ से कोई खुशखबरी मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। हर बात को गहराई से समझना और उस पर अमल करना आपका विशेष गुण रहेगा। सिर्फ धैर्य और शांतिपूर्ण तरीके से अपने कार्यों को अंजाम देते जाए। भले ही आपको इस समय यह सही ना लग रहा हो, आपकी शारीरिक सेहत तो अच्छी ही है, लेकिन आपकी मानसिक सेहत को अच्छा नहीं कहा जा सकता। करियर के मामले में आपने अपनी क्षमता से अधिक जिम्मेदारियां ले ली हैं और इसके नतीजे के रूप में आपका मानसिक तनाव बड़ा हट रहा है। आपको तुरंत इसका समाधान खोजना होगा। अपना वर्क लोड कम करें और रिलैक्स की कुछ तकनीक अपनाएं। डिटॉक्स करने वाली डाइट से भी आपको मदद मिलेगी। आज का दिन अन्य एवं दूसरे मौके के लिए उपयुक्त है। जिन लोगों ने आपके साथ अच्छी तरह से व्यवहार नहीं किया है, वे लोग आपसे मिलने या सलाह लेने आ सकते हैं। आज का दिन नए सिरे से अपनी दोस्ती और प्रेम को मजबूत करने का समय है। आज का दिन माफी प्रदान करने, गलतियां भूलने और बेकार की चीजों पर पानी डालने का समय है। दूसरी ओर आप भी किसी ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं। यह समय पुरानी बातों को भूलकर एक नए सिरे से शुरुआत करने का समय है। ग्रहों की स्थिति में परिवर्तन के कारण एक नई ऊर्जा का संचार आप में हो सकता है। आप जीवंत महसूस करेंगे।
आप में अधिक से अधिक काम लेने की इच्छा आप में प्रबल होगी और तब भी आप खुश रहेंगे। इससे पता चलता है कि चीजें सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ दिए रही है। लेकिन इस उत्साह में अपने स्वास्थ्य को नजरअंदाज न करें। एक स्वस्थ मन एक स्वस्थ शरीर में रहता है। किसी पुराने दोस्त या परिवार के साथ बाहर घूमने जाने या बातचीत का आनंद लें। आपको अपने काम के लिए उन्हीं तरीकों पर भरोसा करना चाहिए जो आपके लिए पिछले समय में लाभकारी रहे हैं। आज कोई नया प्रयोग शुरू करना ठीक नहीं होगा। अगर आप कोई नौकरी या कोई परियोजना हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, तब वो पारंपरिक तरीकों से ही कोशिश करें। अपने विचारों और योजनाओं की अच्छे से मार्केटिंग करें, सफलता जरूर मिलेगी। हर रोज एक कप कॉफी आपके दिल के लिए बहुत अच्छी है। मुलेठी की चाय भी फायदेमंद रहेगी, इससे आपके पेट की स्थिति भी ठीक रहेगी। अगर आप पे पदार्थों जैसे चाय, कॉफी आदि की मात्रा बढ़ाते हो तो आपको पानी की मात्रा भी बढ़ानी चाहिए। आपके शरीर के सभी अंग सुचारू रूप से काम करें। इसके लिए अगर रोज ना हो सके तो सप्ताह में एक दिन योग के लिए जरूर रखें। दोस्तों, अब समय आ चुका है, उपायों की जरा ध्यानपूर्वक सुनिए। दोस्तों, दूर हवन कराने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। हवन की विभूति से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। आप हवन की भस्म को घर या दुकान के चारों ओर छिड़क, इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और यह नजर दोष के लिए भी प्रभावी है। नजर दोष उतारने के लिए हवन की भस्म को भी प्रभावी माना जाता है। दोस्तों, यह उपाय छोटा है लेकिन यह बहुत ही चमत्कारी है। अगर इस तरह की समस्याएं आपके जीवन में आती रहती हैं, आज का दिन आपके लिए भाग दौड़ भरा रहने वाला है। आपके बिजनेस में उथल-पुथल बनी रहेगी, लेकिन आप यदि किसी डील को लेकर लंबे समय से परेशान चल रहे थे तो वह भी फाइनल होते होते रह सकती है, जिसके कारण आपके मन में निराशा बनी रहेगी। आप कोई बड़ा जोखिम उठाने से बचे और छोटे बच्चों के लिए आप कुछ खाने पीने की चीज लेकर आ सकते हैं। दान धर्म के कार्य में भी आपकी पूरी रुचि रहेगी। आप भाई बहनों से पारिवारिक समस्याओं को लेकर बातचीत कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए बहुत ही सूझबूझ दिखाकर आगे बढ़ाने के लिए रहेगा। आप अपनी अच्छी सोच का कार्य क्षेत्र में लाभ उठाएंगे, इसलिए अपने मन में नकारात्मक विचारों को ना रखें। आप किसी गलत काम के लिए हां में हां ना मिलाए, नहीं तो बाद में आप उसमें फंस सकते हैं। आपका कोई लंबे समय से रुका हुआ काम आपके लिए समस्या बन सकता है, जिसके लिए आपको अत्यधिक मेहनत करनी होगी, उसके बाद ही वह पूरा हो सकता है। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए तरक्की दिलाने वाला रहेगा। आपको अपने करियर में एक अच्छा उछाल देखने को मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आप अपने कामों को दूसरे पर न डालें, नहीं तो उसमें कोई गलती हो सकती है। राजनीतिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को किसी बड़े नेता से मिलने का मौका मिलेगा और आपके जन समर्थन में भी इजाफा होगा। संतान को नौकरी के लिए घर से दूर जाना पड़ सकता है। विद्यार्थी अपनी शिक्षा में आ रही समस्याओं के कारण थोड़ा परेशान रहेंगे। आज का दिन आपके लिए उत्तम संपत्ति के संकेत दे रहा है। आपका किसी नई संपत्ति को खरीदने का सपना पूरा होगा। संतान को दी गई जिम्मेदारियों में डील हो सकती है, जिसके बाद आप उनसे नाराज हो सकते हैं। जो लोग प्रेम जीवन जी रहे हैं, वह साथी को परिवार के सदस्यों से मिलवा सकते हैं। आप इधर उधर के कामों को लेकर भाग दौड़ में लगे रहेंगे। इसके कारण आपको थकान का अनुभव होगा। आपको अपने व्यवसाय में बदलाव करने से बचना होगा, नहीं तो इसका सीधा असर आपकी आर्थिक स्थिति पर पड़ सकता है। आप किसी अजनबी पर भरोसा न करें। आज का दिन आपके लिए शीघ्रगामी वाहनों के प्रयोग से सावधानी बरतने के लिए रहेगा। आपको किसी यात्रा पर जाते समय वाहन बहुत ही सावधानी से चलना होगा। कार्य क्षेत्र में आप यदि कोई डील फाइनल करेंगे तो उसमें पूरी लिखा पढ़ी करके करें, नहीं तो आपके साथ कोई धोखा हो सकता है। कई सालों से यह तीन देवियां आपके घर में रह रही हैं और इन्होंने आपके घर के आसपास एक ऐसा रक्षा कवच बनाया है कि कोई बुरी आत्मा, कोई बुरा प्रभाव या कोई भी नजर दोष या अनजान ताकत आपके घर का, आपके परिवार का बाल भी बांका नहीं कर सकती। आखिर कौन सी है वह शक्ति और आपने ऐसे कौन से पुण्य कर्म किए हैं? आपने ऐसी कौन सी पूजा पाठ की है? आपने भगवान को किस तरह से प्रसन्न किया है? वह आपको आज की वीडियो में पता चलेगा। जिन लोगों के घर पर इस तरह की सुरक्षा नहीं है, भगवान का आशीर्वाद नहीं है, उन लोगों को क्या करना है वह भी वीडियो में आज की बताया जाएगा। तो बस थोड़ा सा समय निकालिए जरूर और आज की वीडियो को अंत तक देखिएगा जरूर। लाभ आपको बहुत ज्यादा होने वाला है। सबसे पहले जितने भी यहां पर माता रानी के सच्चे भक्त हैं वे इस वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी सच्चे मन से लिखिएगा, आपके भी सारे बिगड़े काम बन जाएंगे। दोस्तों, हमारी जिंदगी में जब भी हम जीवन में आगे बढ़ते हैं, हमारे टांग खींचने वाले लोग बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो जिंदगी है ये कबड्डी की तरह है। यहां पर जैसे ही कोई सफलता की लकीर को छूना चाहता है, वैसे ही लोग उसकी टांग खींचने लगते हैं। ऐसे में बहुत ज्यादा जरूरी है कि भगवान का साथ आपके पास हो। ऐसे में बहुत ज्यादा जरूरी है कि भगवान का विश्वास आपके साथ हो और वह इंसान जीवन में कभी हार नहीं सकता जिसके ऊपर स्वयं परमात्मा का हाथ होता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि हम परमात्मा का आशीर्वाद कैसे प्राप्त करें, और वो है दोस्तों, निरंतर उनके नाम जाप से। आप कुछ भी हो जाए, कैसी भी परिस्थिति बन जाए, रोजाना मंदिर जाने का नियम अपनाना शुरू करिए। कई लोग हमारा जब कुछ बिगाड़ नहीं पाते तो तंत्र मंत्र का सहारा लेने लगते हैं। ऐसे लोग हमें गिराने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। लेकिन शास्त्रों में भी लिखा हुआ है कि जो भगवान का भक्त होता है, जिसे भगवान पर विश्वास होता है, इस प्रकार के तंत्र मंत्र उसका बाल भी बांका नहीं कर पाते। उसके ऊपर इस तंत्र मंत्र का कोई असर ही नहीं होता, क्योंकि ऐसे भक्त भक्तों के घर पर स्वयं देवी मां रक्षा कवच लगाती है, यानी कि यह शक्ति स्वयं आपके घर की रक्षा करती है। आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा है, अगर होगी तो कभी भी देवी मां का प्रवेश आपके घर में नहीं हो पाएगा। और सवाल ये उठता है कि नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में आखिर होती कब है? जब दोस्तों आपके घर में सुबह शाम सही समय पर झाड़ू नहीं लगती, पोछा नहीं लगता, तो समझ सकते हैं कि गंदी वाधा कितना ज्यादा हो जाता होगा। इसके अलावा जब गंदी वाधा होता है, स्वच्छता नहीं होती, तो परिवार के सदस्यों के दिमाग अपने आप ही अस्त व्यस्त हो जाते हैं, क्योंकि उस घर में नेगेटिव एनर्जी आने लगती है। जहां पर स्वच्छता होगी वहीं पर सकारात्मकता होगी, जहां पर अस्वच्छता होगी वहां नकारात्मकता का आना तय है। तो ऐसे में जो दिमाग है सभी के अस्त व्यस्त हो जाते हैं, आपस में वे लोग लड़ने लगते हैं, प्रॉपर्टी का बंटवारा करने लगते हैं, एक दूसरे को गाली गलोच करने लगते हैं। अब पारिवारिक माहौल तो पूरी तरह से खराब हो गया। अगला दोस्तों, बच्चों पर भी इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है और उस घर में जहां बहू बेटियों का सम्मान नहीं होता, बहू बेटियों को गाली दी जाती है, ताने मारे जाते हैं, या फिर उनकी इच्छाओं को पूरा नहीं किया जाता, उन्हें दुख दिया जाता है, वहां भी नकारात्मक शक्तियां वास करती हैं। तो इन बातों का खास ख्याल रखें। अगर आप ये गलतियां नहीं करेंगे तो आपका घर काफी पॉजिटिव रहेगा। आपके घर में जब पॉजिटिव एनर्जी रहेगी तो माता का प्रवेश स्वयं हो जाएगा और एक बार माता रानी का आशीर्वाद आपके घर पर बरस गया तो फिर तो चिंता की कोई बात ही नहीं है। फिर स्वयं माता रानी आपके घर की रक्षा करेगी, क्योंकि सकारात्मकता एक बार घर में प्रवेश कर गई और आपने घर को स्वच्छ बनाए रखा। देखिए, जब माता का प्रवेश हो गया उसके बाद भी जिम्मेदारियां बहुत बढ़ जाती हैं। उसके बाद तो आपको समय पर पूजा पाठ करना चाहिए। जब जीवन में अच्छे नतीजे मिल रहे हो आपको तो दिल से मां की सेवा करनी चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों अपने घर की बहू बेटियों को पूजा पाठ से बहुत जल्दी जोड़ना चाहिए। वो सुबह समय पर उठें, जल्दी से भगवान की भक्ति करें, घर में पूजा पाठ करें, सही समय पर झाड़ू पोछा लगाएं और अपने माता पिता की सेवा करें। वही घर जिंदगी में उन्नति करता है और उन्हीं घरों पर माता रानी की विशेष कृपा प्राप्त भी होती है। आगे वीडियो में है खास सावधानियां, अंत में है दो माता रानी के जबरदस्त उपाय। थोड़ा सा समय निकालें और हमारी वीडियो को अंत तक देखते रहें। देखिए, जो आने वाला समय है यहां पर आपको उन लोगों से सावधान रहना होगा जो मुंह मियां मिट्ठू हैं।
मुंह मियां मिट्ठू का मतलब क्या होता है? कुछ ऐसे लोग दोस्तों जो आपके सामने आपकी जबरदस्त तारीफ करते हैं कि मैं तुझसे बहुत खुश हूं, तो इस मुकाम पर है ये वो, लेकिन पीठ पीछे आप ही के खिलाफ षड्यंत्र रचते हैं। ऐसे लोग कभी किसी के नहीं होते, ये स्वार्थी होते हैं। और हमेशा हम कहते हैं रिश्तों में सारथी बनो, स्वार्थी नहीं। ऐसे स्वार्थी लोगों से आपको थोड़ा बचना है, क्योंकि ये उस विष के घड़े के समान होते हैं जिसकी जो ऊपरी सतह होती है वो दूध से भरी होती है। आने वाले अगले पंद्रह से बीस दिनों में ये जो समय है दोस्तों काफी लाजवाब है, लेकिन किस्मत की मार जब पड़ देती है तो इंसान को अनुभव बद्धा मिलता है। जब आप अकेले काम करने की कोशिश करेंगे तो आपके साथ कुछ लोग जुड़ना चाहेंगे और आपको लगेगा कि चलो जोड़ लेते थोड़ी ही मदद हो जाएगी, लेकिन अंततः जब सफलता मिलेगी तो सारा क्रेडिट या यूं कहे तो सारा हक वह व्यक्ति लेकर चला जाएगा और इस तरह से लेकर जाएगा कि आपके हिस्से में कुछ भी नहीं आएगा। तब आपको पता चलेगा मेहनत पानी में जाना किसे बोलते हैं, और आपका जो भरोसा है इंसानियत पर से वह भी उठ सकता है। तो अकेले चलिए, लंबा चलिए, मेहनत ज्यादा करिए भले ही, लेकिन हार मत मानिए। जिंदगी में यह बहुत ज्यादा जरूरी है। साथ दोस्तों, जो लोग नौकरी करते हैं वह समय का खास ख्याल रखें, क्योंकि समय बद्धा बलवान है और यह समय हाथ से चला गया तो इंसान कभी कुछ नहीं कर पाता। समय पर ऑफिस जाना और समय पर ऑफिस से आना बहुत जरूरी है। समय का मैनेजमेंट आपको जीवन में आगे बढ़ाएगा, क्योंकि देवी मां का आशीर्वाद उन्हीं लोगों को मिलेगा जो जिम्मेदार होते हैं, जो समय पर ईमानदारी से काम करते हैं। देखिए, अगर आपको नाकामयाब भी होना है तो आप उस काम को करके होइएगा जिसको आप पसंद करते हैं। आपके दिमाग में, आपके मन में संतुष्टि रहेगी कि मैंने वह किया जो मेरा दिल चाहता था। मन में कभी यह भाव नहीं रहेगा कि मुझे एक बार ट्राई करना था, मुझे एक बार उसमें प्रयास करना था, और जरूरी नहीं है आप नाकामयाब होंगे। अगर देवी मां का आशीर्वाद रहा, देवी मां की आपके ऊपर मेहरबानी रही, तो आप पास भी हो जाएंगे, आप सफल भी हो जाएंगे। चिंता मत करिए। सभी विद्यार्थियों के लिए प्रतियोगी परीक्षा में सफलता की संभावनाएं बहुत बढ़िया बन रही हैं, लेकिन आपको हर चीज को प्रैक्टिकली देखकर चलना है। आपको सट्टेबाजी नहीं करनी है, सोच समझकर हर चीज को करना है। आपके आने वाले भविष्य के लिए यह बहुत अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में खुशियों का समावेश रहेगा। अपने जीवन साथी का सम्मान आपको अवश्य करना है, चाहे वह पुरुष हो चाहे वह स्त्री हो, दोनों एक दूसरे का सम्मान करेंगे तभी आपकी गाढ़ी जो है वह सही ढंग से चलती रहेगी, क्योंकि रिश्तों में सम्मान की बहुत जरूरत होती है। आप अपने जीवन साथी पर पैसा लुटाइए या न लुटाए, लेकिन अगर उन्हें सम्मान देना शुरू कर देंगे तो वैसे ही उनका प्यार आपके लिए बहुत ज्यादा बाहर जाएगा, क्योंकि लड़कियों को रिस्पेक्ट चाहिए होती है और एक सम्मान चाहिए होता है।
जिंदगी उनकी यूं ही फिर आपके ऊपर न्योछावर कर देती है। दोस्तों, हम अक्सर देखते हैं कि हमारे घर में सुख शांति बनी रहती है, हमारे घर में कलेश नहीं होता, परिवार के सदस्य मिलजुल कर रहते हैं या फिर लगातार पैसों की प्राप्ति हो रही होती है, तो इसका एक ही मतलब निकलता है, दैवीय शक्तियों की खास कृपा आपके घर में है। लेकिन क्या हर घर में देवी शक्तियों की कृपा रहती है? क्या हर घर में देवियों का आशीर्वाद रहता है? तो एक बात का ध्यान रखिएगा, जिस घर में शुद्धि होती है, जिस घर के लोग परोपकार के कार्य करते हैं, जिस घर में शाम के समय कलेश नहीं मचता, जिस घर में सुबह सही समय पर पूजा पाठ और झाड़ू पोछा हो जाता है, जिस घर के लोग रोजाना नित्य प्रतिदिन भजन सुनते हैं, भजन गाते हैं और सामने वाले को भी भजन सुनाते हैं, ऐसा घर पूरी तरह से सकारात्मक ऊर्जा से ओतप्रोत होता है। ऐसे घर में सदैव देवियां निवास करती हैं, क्योंकि यहां पर नकारात्मक शक्तियां फटक ही नहीं सकती, क्योंकि उन्होंने अपने शुद्ध कर्मों से उस घर को एक मंदिर के समान बना लिया है और मंदिर में कभी भी गलत शक्तियां, नकारात्मक शक्तियां, शैतानी शक्तियां नहीं आ सकती। वह केवल और केवल शुभ शक्तियां ही आ सकती है, वह केवल और केवल देवियां ही आ सकती है। और ऐसा घर जब आपका बन जाता है तो दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होती है। उस इंसान के काम कभी नहीं रुकते, उसके घर को कभी नजर दोष का सामना नहीं करना पड़ता, घर के सदस्यों को कभी नजर नहीं लगती। यहां तक कि अगर कोई इंसान आपके ऊपर किसी प्रकार का तंत्र मंत्र काला जादू करवाता है तो उसका असर भी बेअसर हो जाता है। लेकिन दोस्तों, भारत के अधिकांश घरों में आज के इस दौर में एक चीज बहुत ज्यादा सामान्य है और वह है जलन भावना। आजकल हम एक दूसरे से इतना ज्यादा जलने लगे हैं कि जो जलन भाव है हमारे रिश्ते में कटुता लाने लगा है। जैसे कि हमारे पड़ोसी कुछ खरीद कर ले आए या फिर उन्होंने कोई मुकाम हासिल कर लिया तो आप उनसे जलने लगते हैं। करीबी रिश्तेदार आपसे जलने लगते। अगर आप कुछ घर में लेकर आ गए। स्थितियां तो यहां तक बन चुकी है कि जब हम घर में कुछ खरीद कर लाते हैं तो हम हमारे रिश्तेदारों को तो बताते भी नहीं हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि अगर हम उन्हें बताएंगे तो उन्हें ऐसा लगेगा तो बहुत कमा रहे हैं, भले हमने एक आर एस वन जोड़ करके वह चीज ली हो। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो इस वजह से दोस्तों, घर का माहौल धीरे धीरे बिगड़ना शुरू हो जाता है और सबसे पहला कारण है जलन भावना। किसी से भी जैलिया मत, क्योंकि हर इंसान का एक समय होता है और समय के अनुसार ही सबको मिलता है। आज हमें ऐसा लगता है कि वह सफल हो रहा है, हमने हो रहे हैं तो देखे, सूर्य और चंद्रमा दोनों की आपस में कोई तुलना नहीं है, लेकिन जिस समय जो आता है वह चमकता है। अब हम आपको यही समझाना चाहते हैं कि जब आपका समय आएगा तो आप भी चमकेंगे।
निराश मत होइए। आगे वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण सावधानियां बताने जा रहे हैं और अंत में दो उपाय भी तो दिए जाएंगे, इसीलिए थोड़ा सा समय आप जरूर निकालें और हमारी आज की वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखें, क्योंकि हम गारंटी के साथ कहते हैं जो इंसान आज के इस वीडियो को अंत तक देख लेगा, ये तीन देवियां उसके ऊपर इतनी मेहरबान होगी कि उनके सारे रुके हुए काम बन जाएंगे। दोस्तों, लेकिन सवाल यह उठता है कि आखिर कौन सी वह देवियां हैं जिनका आशीर्वाद आपके घर को मिल रहा है? आखिर आपके घर के लिए रक्षा कवच कौन देवी बन रही है? तो आपके ऊपर माता सरस्वती, माता लक्ष्मी और माता काली की कृपा बनी हुई है। आपको माता वैष्णो देवी की भी पूजा करनी चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों, घर के घर की कुल देवी का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना, मां तो मां होती है, चाहे वो आपकी मां हो या संसार की मां। वो अपने बच्चों को सदैव विनम्रता के भाव से देखती है, वो अपने बच्चों को सदा प्रेम के भाव से देखती है और बच्चे कुछ गलती कर भी देते हैं तो एक मां उन्हें खुशी खुशी माफ कर देती है। उसी प्रकार से आपके लिए भी ये कि जननी माता वैष्णो देवी आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां लेकर आने वाली है। कमेंट बॉक्स में जय मां वैष्णो देवी जो भी लिखेगा उसकी मनोकामना जरूर पूर्ण होगी। लेकिन दोस्तों, इतना ध्यान रखें कि माता को बिल्कुल भी पसंद नहीं है बेईमानी। आप इतना ध्यान रखिए, बेईमानी के काम से आपको कोसों दूर रहना है और बिल्कुल भी नाता तोड़ देना है झूठ बोलने से, क्योंकि झूठ जो होता है वो एक डेबिट कार्ड के सत्य जो होता है। दोस्तों, वह एक डेबिट कार्ड की तरह होता है जिसमें आप पहले कीमत चुका देते हैं, बाद में आपको खूब आनंद आता है। लेकिन जो असत्य होता है वह क्रेडिट कार्ड की तरह होता है जिसमें पहले तो आप खूब मजे ले लेते हैं, लेकिन बाद में तो आपको कीमत चुकानी पड़ती है। तो हम आपको यही समझाना चाहते हैं कि आप कोसों दूर रहिए झूठ बोलने से, क्योंकि देवी शक्तियों को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इसी के साथ साथ दोस्तों, मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल त्याग दें और शुद्ध शाकाहारी भोजन ही आप करें, क्योंकि जो इंसान इस तरह के भोजन करता है उसकी जो दिमागी हालत है, दिमागी स्थिति है, वह आसुरी हो जाती है। क्योंकि पहले के समय में असुर ही इस तरह की गतिविधियां करते थे, देवता तो नहीं करते थे। और अगर आप भी आज के जमाने में ऐसा करेंगे तो आप भी असुर बन जाएंगे और असुरों को तो दिव्य शक्तियों का साथ नहीं मिलता। आपके घर का माहौल उससे बिगड़ जाएगा, घर में नेगेटिविटी आने लगेगी। तो हम आपको सिर्फ एक सलाह दे रहे हैं, मानना या ना मानना तो आपके हाथ में है कि आप एक काम जरूर करें, अपने घर को शुद्ध शाकाहारी बनाएं। अभी तक जो हुआ सो हुआ, लेकिन अभी के अभी अपने घर में गौमूत्र का छिड़काव करें।
गंगा जल से पोछा लगाएं और एक प्रण लें कि आज के बाद कभी भी हम मांसाहार का सेवन नहीं करेंगे, धूम्रपान का सेवन नहीं करेंगे, मदिरापान नहीं करेंगे और खुद को भगवान की भक्ति में रमा लेंगे और हमारे घर को इतना सकारात्मक बनाएंगे कि वहां पर दिव्य शक्तियों का, देवियों का वास होने लगेगा और फिर दिन प्रतिदिन ऐसी ऐसी तरक्की आपको प्राप्त होगी कि आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। इस बात की गारंटी हम आपको लिख करके देते हैं, क्योंकि दोस्तों जो दुनिया है, यकीन मानिए आप बहुत ज्यादा आगे बढ़ चुकी हैं और अब समय आ चुका है खुद को आगे बढ़ाने का। और अगर आप आगे आज भी नहीं बढ़े तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती होगी। आइए दो उपायों के बारे में चर्चा कर लेते हैं और ये दोनों ही उपाय आज आपके बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं। ये दोनों ही उपाय आपकी फूटी से फूटी किस्मत को भी संवारने वाले हैं। आपको भी समझ आएगा कि जिंदगी किस तरह से किस मुकाम पर आ जाती है और इंसान को क्या परिणाम दे जाती है। सबसे पहला उपाय है, शुक्रवार के दिन आपको माता लक्ष्मी के समक्ष, माता दुर्गा के समक्ष, जो भी आपके घर में हैं, माता जी सभी एक हैं, एक अखंड ज्योत जलानी है शुक्रवार से अगले ग्यारह दिनों के लिए। उसके बाद बारहवें दिन आपको पांच कन्याओं को अपने घर पर बुलाना है और उन्हें खीर खिलानी है। अगर आपकी क्षमता है तो आप भोजन भी करा सकते हैं। बहुत बढ़िया उपाय है दोस्तों, इतना शानदार उपाय है कि आपकी झोली कब भर जाएगी आपको पता भी नहीं चलेगा। अब दूसरा उपाय दोस्तों हम आपको बताने जा रहे हैं, थोड़ा सा सावधान आप हो जाएगा। देखिए, माता को आपको सोलह श्रृंगार की सामग्री अर्पित करनी है। शुक्रवार के दिन ये उपाय आप करिए। आपके घर की जो भी देवी आए, हमने जो नाम बताए हैं उनका नाम लेकर के आप सोलह श्रृंगार की सामग्रियां अर्पित करें। और उसके बाद आपको क्या करना है, वह सामग्री दान के स्वरूप किसी भी सुहागन महिला को दे देना है। माता लक्ष्मी की खास कृपा आप पर मिलेगी और यह तीन दिव्या जो आपके घर में रहती है हमेशा आपसे खुश रहेगी।